इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे the Pomeranz Fritsch synthesis of isoquinoline का। Isoquinoline यहाँ प्रिपेयर होगा जब Benzaldehyde और कोई भी अमीनो एसिटल ग्रुप, यहाँ पे है दो two two di ethoxy ethyl amine, one two two पे दो इथॉक्सी ग्रुप है और फिर ये इथाइल और एमीन, इसको आपस में रिएक्ट कराएंगे तो हम लोग को isoquinoline मिलेगा। ठीक है, इसका मैकेनिज्म देख। सबसे पहले Benzaldehyde का कंडेंसेशन रिएक्शन होता है अमीनो एसिटल से, जिससे हम लोग को सिप्स बेस मिलता है और इस सिप्स बेस का साइक्लाइजेशन होता है H two S O four sulphuric acid या फॉस्फोरस पेंटाऑक्साइड के प्रेजेंस में, तो उसके बाद हम लोग को isoquinoline मिलता है। ठीक, तो इसको हम लोग एक एक स्टेप से समझने का कोशिश करते हैं। यहाँ पे इस दोनों का कंडेंसेशन रिएक्शन होगा तो हम लोग को क्या मिलेगा, ये जो कार्बन है इस नाइट्रोजन के साथ बॉन्ड बनाएगा और ये ऑक्सीजन कंप्लीटली बाहर चला जाएगा और यहाँ से दो हाइड्रोजन भी बाहर चला जाएगा। तो उसको हम लोग ड्रॉ करते हैं। पहले ये बेंजीन रिंग बनाए, इसके बाद ये कार्बन और कार्बन, इसके बाद ये नाइट्रोजन से डबल बॉन्ड बना और यहाँ पे जैसे था वैसा ही हम लोग बना देंगे। यहाँ पे O C two H five और यहाँ पे भी और एक तो O C two H five, दो इथॉक्सी ग्रुप लगा हुआ है। अब नेक्स्ट स्टेप में H plus ion इसमें ऐड करेंगे, तो ये ऐड करने से ये कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में ये बॉन्ड है ये टूट जाएगा और यहाँ से C two H five O H group बाहर निकल जाएगा। ये बॉन्ड टूट जाएगा और C two H five O H बाहर निकलेगा, तो और इस कार्बन पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि ऑक्सीजन कार्बन से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। ये दोनों इलेक्ट्रॉन अपने साथ लेकर के यहाँ पे चला जाएगा और कार्बन पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। हम लोग उसको यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। ये यहाँ पे नाइट्रोजन डबल बॉन्ड कार्बन से इस तरह से एक O C two H five group लगा हुआ है और एक कार्बन पे आ गया पॉजिटिव चार्ज। ये जो कार्बन है जिसमें पॉजिटिव चार्ज है वो इस कार्बन के साथ बॉन्ड बनाएगा और ये कार्बन कार्बन के बीच में जो डबल बॉन्ड है ये टूट जाएगा और इस कार्बन पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। ठीक, ये यहाँ से बॉन्ड बनाएगा, हम लोग उसको ड्रॉ करते हैं। ये बेंजीन रिंग हो गया, ये बॉन्ड टूट गया और इस कार्बन के साथ बॉन्ड बन गया। नाइट्रोजन जैसे था वैसे ही लगा दिए और यहाँ पे डबल बॉन्डेड ये कार्बन, और इस दोनों के बीच में जो डबल बॉन्ड था ये वाला टूट गया है, इसलिए इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज और यहाँ पे एक था O C two H five, तो इसको एज it is लिख देंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में इसको H two S O four से रिएक्ट कराएंगे, तो यहाँ से माइनस निकलेगा C two H five O H, यहाँ पे जो हाइड्रोजन है ये भी बाहर जाएगा और यहाँ से O C two H five ये भी बाहर जाएगा। इस कार्बन और इस कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड बनेगा और इस कार्बन और इस कार्बन के बीच में भी डबल बॉन्ड बनेगा और इस तरह से हम लोग को isoquinoline पूरी तरह से मिल जाएगा। ठीक, तो उसको अब हम लोग ड्रॉ करते हैं। ये नाइट्रोजन, यहाँ पे कार्बन के बीच डबल बॉन्ड, इसमें भी डबल बॉन्ड। उम्मीद है कि ये मैकेनिज्म आप लोग को समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.